नमस्ते विद्यार्थियों, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, अभी हम छठी कक्षा के इतिहास विषय के सातवें अध्याय, जिसका नाम है नए धर्मों का उदय। तो इस नए चैप्टर पर अभी मैंने आपको एक वीडियो उपलब्ध कराया है और चलिए अब हम दूसरे वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। तो विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जैन धर्म के पहले तीर्थंकर ऋषभ देव जी थे। तो विद्यार्थियों, आप ये जानना चाहेंगे कि तीर्थंकर का मतलब क्या होता है? तीर्थंकर का मतलब होता है वह व्यक्ति जो किसी धर्म को आगे बढ़ाने का काम करता है, तो ऐसे व्यक्ति को तीर्थंकर कहा जाता है। तो जैन धर्म के पहले तीर्थंकर कौन थे? ऋषभ देव जी थे। ऋषभ देव जी को हम लोग आदिनाथ जी या वृषभनाथ जी के नाम से भी जानते हैं। और विद्यार्थियों, मैं ये भी बता दूं कि इनकी चर्चा जो है वैदिक धर्म के ऋग्वेद में भी है, यानी कि ये बहुत प्राचीन गुरु हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। कुल 24 तीर्थंकरों के नाम तो विद्यार्थियों याद रखना बहुत आसान काम नहीं है, और सच पूछिए तो जैन धर्म के इन चौबीसों तीर्थंकरों के संपूर्ण क्रियाकलापों को जानना कोई आसान चीज़ नहीं है। हम लोग 22वें, 23वें और 24वें की चर्चा करेंगे। तो आप देख सकते हैं विद्यार्थियों स्क्रीन पे 22वें तीर्थंकर का नाम अरिष्ट नेमी जी है। और 23वें तीर्थंकर कौन है? 23वें तीर्थंकर हैं पार्श्वनाथ जी। इन्हीं पार्श्वनाथ जी को झारखंड राज्य के सम्मेद शिखर जी यानी कि पारसनाथ की पहाड़ी पर ज्ञान प्राप्ति हुई थी। विद्यार्थियों, एक बात आप याद रखिएगा, झारखंड राज्य में कुल 24 जिले हैं। इन 24 जिलों में एक जिला है गिरिडीह, ठीक है, जो कि लगभग झारखंड राज्य के उत्तर मध्य क्षेत्र में है, है ना। तो यहाँ पर झारखंड राज्य की सबसे ऊंची पहाड़ी है जिसको हम लोग पारसनाथ की पहाड़ी के नाम से जानते हैं। इसी पारसनाथ की पहाड़ी को सम्मेद शिखर जी के नाम से जाना जाता है जैन धर्म में।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? पार्श्वनाथ जी। पार्श्वनाथ जी को ही हम लोग कहते हैं पारसनाथ, है ना। पार्श्वनाथ का अपभ्रंश नाम अब पारसनाथ हो गया है। इन्हीं पार्श्वनाथ जी को झारखंड राज्य के सम्मेद शिखर जी यानी कि पारसनाथ की पहाड़ी पर ज्ञान प्राप्ति हुई थी। तो पार्श्वनाथ जी काशी अर्थात वाराणसी के राजा अश्वसेन के पुत्र थे और उन्होंने चार शिक्षाएं दी थी। तो चलिए विद्यार्थियों, हम लोग जैन धर्म की शिक्षाओं की ओर आगे बढ़ रहे हैं। हम लोग ये जानने का प्रयास कर रहे हैं कि जैन धर्म में क्या शिक्षा दी गई थी। तो पार्श्वनाथ जी ने जो चार शिक्षा दी थी वो चार था सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह। सत्य और अहिंसा तो विद्यार्थियों आप लोग समझते हैं। अस्तेय का मतलब होता है चोरी नहीं करना और अपरिग्रह का मतलब होता है ज्यादा धन संग्रह नहीं करना। पहला क्या है विद्यार्थियों? सत्य यानी कि सच बोलना, अहिंसा यानी कि जीव हत्या नहीं करना, और बाकी के जो दो हैं वो है चोरी नहीं करना और धन संग्रह नहीं करना। यहाँ तक समझे होंगे विद्यार्थियों। पार्श्वनाथ जी काशी अर्थात वाराणसी के राजा अश्वसेन के पुत्र थे। तो इनकी चारों शिक्षाओं के बारे में तो बताया हमने। आगे चलकर विद्यार्थियों चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी ने पांचवा महाव्रत को जोड़ा, जिसे हम लोग ब्रह्मचर्य के नाम से जानते हैं। तो इस प्रकार से जैन धर्म की शिक्षा में पांच चीजों का महत्व है: सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। इसमें से जो पहले चार हैं उसका संबंध पार्श्वनाथ जी से है और जो अंतिम ब्रह्मचर्य है उसका संबंध किससे है? महावीर स्वामी से है। समझ रहे होंगे विद्यार्थियों। तो चौबीसवें तीर्थंकर स्वामी महावीर को जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। ऐसे तो आदिनाथ जी जो हैं वो वास्त-, संस्थापक हैं, लेकिन वास्तविक संस्थापक हम लोग कहते हैं महावीर स्वामी को, महावीर जी को। क्यों कहते हैं? क्योंकि इन्हीं के समय में जैन धर्म जो है पूरे भारत में स्प्रेड हुआ, पूरे भारत में यह फैला। तो इनका जन्म 540 बीसी में कुंडग्राम वैशाली में हुआ। वैशाली यानी आज का बिहार। और इनकी मृत्यु जो है वो चार सौ अड़सठ बीसी यानी ईसा पूर्व में पावापुरी यानी कि गया में बहत्तर वर्ष की उम्र में हुआ। तो आप समझ सकते हैं विद्यार्थियों कि जैन धर्म का जो उदय है वो बिहार से है, है ना।
अब हम लोग कुछ ऐसी बातों को जानने का प्रयास करेंगे जो कि परीक्षा की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है और ज्ञान की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। तो चौबीसवें तीर्थंकर जो महावीर स्वामी हुए, इनके बचपन का नाम था वर्धमान। और वर्धमान कौन थे? राजा के पुत्र थे, कोई सामान्य व्यक्ति नहीं थे। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ, जो कि क्षत्रिय राजा थे। इनकी माता का नाम त्रिशला, जो कि लिच्छवी राजा की पुत्री थी। इनकी पत्नी का नाम यशोदा। याद रखिएगा विद्यार्थियों। एक चीज और देखिए, कभी-कभी आप लोग क्या करेंगे कि गौतम बुद्ध की जो पत्नी यशोधरा है ना, तो यशोधरा और यशोदा दोनों के अंतर को थोड़ा समझिएगा विद्यार्थियों। हम लोग यशोधरा की बात नहीं कर रहे हैं, उनके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे, बौद्ध धर्म में पढ़ेंगे, है ना। तो महावीर स्वामी की पत्नी का नाम यशोदा, पुत्री का नाम प्रियदर्शना, और इन्होंने 30 वर्ष की उम्र में गृह त्याग किया था। और इनको ज्ञान प्राप्ति हुई थी रिजु पालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे। एक अंतर और जानिएगा कि गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति हुई थी पीपल के वृक्ष के नीचे और महावीर स्वामी को ज्ञान प्राप्ति हुई थी साल वृक्ष के नीचे 42 वर्ष की उम्र में, यानी कि लगभग 12 वर्षों तक उन्होंने कठिन तपस्या की, है ना। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और हैं विद्यार्थियों, जैसे कि महावीर के जो उपदेश हैं वो प्राकृत भाषा में हैं। महावीर की शिक्षा में नैतिकता को महत्व दिया गया है। जैन धर्म का उद्देश्य जो है वो आत्मा की पूर्णता है और जैन धर्म के जो सिद्धांत हैं, जिसकी मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूँ, सत्य है, अहिंसा है, अस्तेय है, अपरिग्रह है और ब्रह्मचर्य है, है ना। जैन धर्म की बाद में दो शाखाएँ हुई, उसका में जो, जो पहला है उसका नाम श्वेतांबर और दूसरे का नाम दिगंबर। एक चीज और याद रखना है विद्यार्थियों, संस्कृत भाषा में लिखा गया जैन धर्म का जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है उसका नाम है कल्प सूत्र। जैन साहित्य किन किन भाषाओं में लिखा गया, यदि आपसे सवाल पूछा जाता है तो आप कहेंगे प्राकृत भाषा में, कन्नड़ भाषा में, संस्कृत, तमिल और तेलुगु भाषा में। और महावीर की कठोर तपस्या का वर्णन जैन ग्रंथ आचारांग सूत्र में मिलता है। तो इन चीज़ों को विद्यार्थियों सिर्फ रटना नहीं है, बल्कि इसको समझने का प्रयास करना है।
अब चलिए हम लोग कुछ ऐसी भौतिक संरचनाओं की चर्चा करते हैं जो कि जैन धर्म से जुड़ी हुई हैं। तो आप यहाँ जो तस्वीर देख रहे हैं विद्यार्थियों, ये उड़ीसा के उदयगिरी पहाड़ी की पर बनी हुई जैन गुफाओं की तस्वीर है। यानी कि जो जैन मॉन्क थे, जैन जो साधु थे, वो उड़ीसा के उदयगिरी पहाड़ियों पर भी जो है वहाँ पे आ, रहते थे और वहाँ पर वो लोग जो है अपने धर्म के प्रचार प्रसार से जुड़े हुए थे। आगे विद्यार्थियों, खजुराहो जो कि मध्य प्रदेश में है, सौराष्ट्र जो कि गुजरात में है और राजस्थान में भी भव्य जैन मंदिर बने हैं। तो कुछ की चर्चा मैंने आपको पहले भी की है विद्यार्थियों, जैसे कि माउंट आबू है ना, दक्षिणी राजस्थान का एक क्षेत्र है माउंट आबू। माउंट आबू में दिलवाड़े के मंदिर हैं जो कि भगवान नेमीनाथ के नाम पे बने हुए हैं, नेमीनाथ जी और आदिनाथ जी। इसी तरह से कर्नाटक स्थित श्रवण बेलगोला में भी कई जैन मंदिर हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कर्नाटक राज्य में जो श्रवण बेलगोला का जैन मंदिर है उसको भी आप यहाँ पे तस्वीर के माध्यम से देख सकते हैं। अब चलिए विद्यार्थियों, हम लोग सीधे सीधे बात करते हैं अपने झारखंड राज्य के पारसनाथ यानी कि गिरिडीह के बारे में। तो हमारे पाठ्य पुस्तक पर ये जानकारी उपलब्ध है बच्चों। जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण तीर्थस्थल पारसनाथ झारखंड के गिरिडीह जिले में अवस्थित है। यह स्थल जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ से संबंधित है। पार्श्वनाथ का काल महावीर से 250 साल पहले माना जाता है, यानी कि पार्श्वनाथ जी पहले अवतरित हुए और बाद में महावीर। मान्यता है कि जैन धर्म के 24 तीर्थंकरों में 20 का निर्वाण स्थल पारसनाथ ही है, यानी कि 24 तीर्थंकर में 20 जो हैं उनकी मृत्यु कहाँ पे हुई है? पारसनाथ में ही हुई है। तो आप सोच सकते हैं कि पारसनाथ जैन धर्म के लिए कितना महत्वपूर्ण है। जिस स्थल पर मंदिर आदि निर्मित है उसे सम्मेद शिखर कहते हैं। वो लोग जैन धर्म वाले कहते हैं सम्मेद शिखर जी। यह झारखंड का सबसे ऊंचा स्थल है। इसकी ऊंचाई समुद्र तल से तेरह सौ पैंसठ मीटर यानी कि लगभग 4441 फीट है। यह स्थल इतना ऊंचा है कि चोटी में प्रातःकाल के समय बादलों को तैरकर नज़दीक से गुजरता हुआ महसूस किया जा सकता है। यहाँ पर पर्यटकों का यानी कि टूरिस्ट का सालों भर आना जाना लगा रहता है। तो आप देख सकते हैं विद्यार्थियों, यहाँ पे पारसनाथ की पहाड़ी का जो सर्वोच्च शिखर है वहाँ पे मंदिर बने हुए हैं और किस प्रकार आने जाने के रास्ते भी बने हुए हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है जैन धर्म से जुड़ा हुआ।
तो इस प्रकार से जैन धर्म के बा, बारे में हम लोगों ने दो वीडियो के माध्यम से काफ़ी कुछ जानने का प्रयास किया और मैं तो कहूँगा कि आप टेक्स्ट बुक को ध्यान से पढ़ें और महत्वपूर्ण जो भी बातें आपको वीडियो में नज़र आती हैं या फिर आपने पाठ्य पुस्तक में पढ़ा, उसको ज़रूर आप अपनी अभ्यास पुस्तिका में नोट करें ताकि चीज़ें आपको याद रहे। तो ठीक है विद्यार्थियों, मिलते हैं अगले वीडियो में और हम लोग बौद्ध धर्म से संबंधित जो है जानकारियों से रूबरू होंगे। बौद्ध धर्म से संबंधित जानकारी का हम लोग आदान प्रदान करेंगे। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ और आप अगले वीडियो का इंतज़ार करें जिसमें आप बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में जानेंगे। जो एक महत्वपूर्ण बात जो मैं बार बार दोहराता हूँ कि टेक्स्ट बुक अवश्य पढ़िए और ज़रूरी चीज़ों को आप ज़रूर नोट डाउन कीजिए। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ। जय हिंद विद्यार्थियों, जोहार विद्यार्थियों।